दिन में सिर्फ एक बार पी लें, बुढ़ापा और kamjori बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। अनिद्रा, थकान, कमजोर आंखें, शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग और मोटापा और ये दिल की बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे दोस्तों, जिसका प्रयोग करके आप अपनी इन दिल की बीमारियों का एक कारगर इलाज कर सकते हैं और अपने पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बना सकते हैं। दोस्तों हमें जब भी ये दिल की बीमारियां होती हैं तो इनका सबसे बड़ा कारण होता है खून में गंदगी, खून में कचरा होना, यानी खून की एसिडिटी ही इसका सबसे बड़ा कारण होती है। जब हमारे खून की गंदगी अधिक बढ़ जाती है तो उससे हमारा खून गाढ़ा हो जाता है, हमें कोलेस्ट्रॉल की समस्या हो जाती है और हमें heart attack जैसी बीमारियों का सामना करना पड़ता है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी टुकड़े के बारे में बताएंगे जिसको आपने पानी में उबालकर सिर्फ दिन में एक बार सेवन करना है और आपकी यह सभी समस्याएं बिल्कुल दूर हो जाएंगी। और दोस्तों इतना ही नहीं, यह नुस्खा डायबिटीज को कंट्रोल करने का काम करेगा, इसके कॉम्प्लिकेशन से आपको बचाएगा, आंखों की रोशनी को बढ़ाएगा, अनिद्रा की बीमारी का इलाज करेगा, बुढ़ापा और शरीर की kamjori को बिल्कुल जड़ से खत्म कर देगा और आपके पेट की चर्बी को भी मक्खन की तरह पिघला कर रख देगा। और दोस्तों हम जिस चीज की बात कर रहे हैं वो है दोस्तों arjun ki chaal. दोस्तों ये टुकड़ा जो आप देख रहे हैं ये है arjun ki chaal के टुकड़े। दोस्तों आपने क्या करना है, इनको सिर्फ पानी में उबाल कर पीना है और आपके शरीर की सारी बीमारियां छूमंतर की तरह गायब हो जाएंगी। दोस्तों ये एक टुकड़ा आपके पूरे शरीर की बीमारियों को चाट जाएगा, आपको बिल्कुल निरोगी बना देगा, आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बहुत अधिक बढ़ा देगा। इतना चमत्कारी है ये एक टुकड़ा। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इस एक टुकड़े का प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने इस अर्जुन की छाल के टुकड़े को पानी से अच्छी तरह से धो लेना है। अब आपने गैस पर दो गिलास पानी किसी बर्तन में डालकर उबलने के लिए रख देना है और आपने इस दो गिलास पानी में एक से डेढ़ टुकड़ा इस अर्जुन की छाल का डाल देना है और इसको हल्का हल्का उबलने देना है। और दोस्तों यदि आप इस काढ़े को और भी अधिक तेज पावरफुल बनाना चाहते हैं तब आप इसमें एक चुटकी dalchini के पाउडर की डाल दीजिए, जैसे कि ये हमने डाल दी। और दोस्तों अब आपने इस पानी को तब तक उबालना है जब तक कि आपने दो गिलास पानी लिया था और वो उबल उबल कर एक गिलास रह जाए। और जब यह पानी उबल उबल कर एक गिलास रह जाएगा, जैसे कि ये हमारा रह गया, तो समझ लीजिए दोस्तों आपका नुस्खा तैयार है आपके पूरे शरीर को निरोगी बनाने के लिए, आपके शरीर को बीमारियों से बचाने के लिए, आपके शरीर की खून की गंदगी का इलाज करने के लिए। दोस्तों अब आपने इसको छान लेना है और छान कर इसका सेवन करना है। इसका सेवन करना है आपने हर रोज सुबह खाली पेट यानी कि खाना खाने से एक घंटा पहले और इसको लेने के बाद आपने आधे से पौने घंटे तक किसी भी अन्य चीज का सेवन नहीं करना है। बस दोस्तों, आपने ये एक काम करना है, इस एक टुकड़े को पानी में उबाल कर पीना है और आपका शरीर निरोगी बनना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस एक टुकड़े को आज ही इस वीडियो में दिए गए लिंक से खरीदिए या मार्केट से लेकर आइए और इसका काढ़ा बनाकर सेवन कीजिए और अपने पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।